OM SHANTI. आज हम ब्रह्मा कुमारी ईश्वर विश्वविद्यालय में आए हैं और मैं एक Wellness Coach हूँ। मेरा नाम है Ruchi Khurana। हम आपको सेहत से जुड़ी जानकारी देंगे। वेलनेस मतलब लोगों की सेहत को ठीक करना। आप लोगों की जान के खुशी होगी कि हमारा शरीर किस चीज़ से बना है। हमारा शरीर बना है शरीर से। जब एक माँ के पेट में एक बच्चा आता है तो उसका पोषण होना बहुत ज़रूरी होता है और उस पोषण के लिए उसे खाना कहाँ से मिलता है? जो माँ जो कुछ भी खाना खाती है, चाहे वो फल, फ्रूट, सब्जी, जूस, जो भी वो खाती है, उसका जो भी पोषण है वो उस बच्चे में जाता है। इसीलिए उसका अच्छे से पोषण होता है। उसको कहते हैं हम न्यूट्रिशन। तो हमारी बॉडी बनी होती है न्यूट्रिशन। आपको जान के ये खुशी होगी कि हर इंसान के लिए ख-, अच्छा खाना बना है। जैसे कि हम जानवरों के लिए देख सकते हैं, जानवरों के में गाय हैं उसके लिए घास बनी है, कुत्ता है उसके लिए पेडिग्री या उसका जो अलग खाना आता है, ऐसे ही इंसान के लिए भी अलग खाना बना है। लेकिन आज इंसान कुछ भी खाए जा रहा है, किसी भी समय खाए जा रहा है और उसको बिना नॉलेज के खाए जा रहा है। तो ये हमें जानना बहुत ज़रूरी है कि हमें खाना किस टाइम खाना चाहिए, कैसे खाना चाहिए, कितना खाना चाहिए और किस मात्रा में हमें उसको लेना चाहिए। परमात्मा ने तीन आहार बनाए हैं, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर। ब्रेकफास्ट इसलिए बनाया है क्योंकि रात्रि में जब हम सोते हैं और सुबह उठते हैं तो हमारे फास्ट को ब्रेक करने के लिए हमें खाना चाहिए। उस टाइम हमें सबसे पोषण जिसमें न्यूट्रिशियस फूड होता है वो डालना चाहिए। फिर दिन में बात आ जाती है लंच की। लंच में आप बहुत अच्छा आहार लें जिसमें कच्चे फल, सब्जियां, दही, रायता, ये सब आप ले सकते हैं। इसी प्रकार रात को, रात का जो खाना है वो हमें सनसेट से पहले खा लेना चाहिए। उसका भी एक कारण है, जब हम सनसेट से पहले खाना खाते हैं तो हमारे अंदर जो एक जठर अग्नि जो हमारे खाने को डाइजेस्ट करती है वो होती है और रात्रि के बाद उसका कम हो जाता है पोषण। तो जितने भी पोषण हैं उसको एब्जॉर्ब करने के लिए हमें सनसेट से पहले खाना खाना चाहिए। अब बात करते हैं कि हमें खाना कैसा खाना चाहिए। हमें खाना वो खाना चाहिए जो माँ प्रकृति द्वारा हमें पाया गया है, जो उपजाऊ है। उपजाऊ से क्या मतलब है? जो चीज़ को हम उगा सकते हैं, क्योंकि जो उग सकता है वही पच सकता है। आपने कभी देखा है कि पेड़ों पे कभी आपको बिस्किट, कभी आपको नमकीन, कभी फ्रूटी, कभी ऐसी चीज़ें लगी देखी हैं? नहीं। हमने पेड़ों पे हमेशा लगा हुआ देखा है हरे भरे फल, जैसे कि स्ट्रॉबेरी। स्ट्रॉबेरी किस लिए ज़रूरी होती है? हार्ट के लिए। हरी सब्जियां किस लिए ज़रूरी होती हैं? हमारा खून बढ़ाती हैं। तो हमें पेड़ों से जो फल मिलते हैं, जो हमें सब्जियां मिलती हैं, हमें वही खानी चाहिए और उसको ज़्यादा पका के नहीं खानी चाहिए। वो हमें पूरा पोषण देती है। हमें प्रकृति से पैदा किया हुआ जैसे कि मोटा अनाज, फल, सब्जियां, इन सब का ज़्यादा मात्रा में उसको लेना चाहिए, उससे हमारी बीमारियां दूर रहती हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि पेट्रोल की गाड़ी में आप डीज़ल नहीं डाल सकते। आपकी गाड़ी चाहे जितनी मर्जी महंगी हो, अगर उसमें पेट्रोल डलेगा तो वो पेट्रोल से ही चलेगी, आप उसमें डीज़ल या घासलेट नहीं डाल सकते। इसी तरह परमात्मा ने जो हमें ये एक मात्र शरीर दिया है, ये जो हमें इतनी बॉडी दी है, इसको चलाने के लिए बहुत सारे छोटे-छोटे ऑर्गन्स अंदर हैं जिनकी देखभाल करना हमारा कर्तव्य है। आपको जान के ये खुशी होगी कि हमारे ऑर्गन्स हमसे बात करते हैं। आप कभी बैठ के, जैसे हम परमात्मा को याद करते हैं, हम योग लगाते हैं, तो हम योग किस लिए लगाते हैं? क्योंकि हम उसके साथ अपनी कनेक्टिविटी कर सकें, उसकी याद में रह सकें, उससे पावर गेन कर सकें। ऐसे ही जो हम खाना खाते हैं वो भी हम योग के साथ खा सकते हैं। उसको हम, जब हम भोजन की थाली लगाएं, हम भगवान को, परमा-, परमात्मा को याद करें और फिर वो खाना खाएं। हमारा जो शरीर है वो सौ साल तक स्वस्थ रह सकता है। आपको ये जान के खुशी होगी कि जहाँ पे ब्रह्म कुमारी माउंट आबू में जो हमारी दादी हैं वो 103 साल की हैं। उनकी जीवन शैली इतनी पवित्र है कि जो वो खाना खाती हैं वो उनके चेहरे पे नज़र आता है। हम जो भी खाना खाते हैं उसको हमारा शरीर उसी की तरह बनाता है। जैसे हम खाना खाएंगे हम वैसे ही बन जाएंगे। अगर हम ख़राब खाना खाएंगे तो हमारे जो शरीर के ऑर्गन्स हैं वो अच्छा काम नहीं कर पाएंगे, और अगर हम अच्छा खाना खाएंगे तो हमारे जितने भी ऑर्गन्स हैं वो बहुत अच्छे से काम करेंगे। अब हम बात करते हैं इलनेस की और वेलनेस की। मैं एक एक तरह आपको बताऊंगी कि इलनेस क्या होता है और वेलनेस क्या होता है। इलनेस वो है जब हमारी डॉक्टर्स के पास विज़िट बढ़ जाती है, जब हमें तरह-तरह की बीमारियां घेर लेती हैं, जैसे कि thyroid, BP, PCOD, high blood pressure, cholesterol, constipation, acidity. ये बीमारियां कहाँ से आती हैं? ये बीमारियां हमारी खान-पान के बुरी आदतों से आती हैं। खाना तो हम खाते हैं लेकिन हम उसको सही ढंग से नहीं खाते हैं, इसीलिए ये बीमारियां हमें घेर लेती हैं। छोटी-छोटी गलतियां जो हम अपने खान-पीन में करते हैं उसकी वजह से ये बड़ी-बड़ी बीमारियों का रूप ले लेती हैं, जैसे कि खड़े होके पानी पीना।
आप अगर खड़े होके पानी पी रहे हो तो उसके साथ हमें ऑक्सीजन भी ले रहे हैं और वो ऑक्सीजन अंदर जाके हमारे पेट में गैस बनाती है। तो इसलिए हम ये छोटी छोटी शैलियों पे, जो छोटी छोटी आपको आदतें हैं, उसको सुधारने के लिए बोलेंगे कि जब भी आप पानी पिएं, आप बैठ कर पिएं, पानी एक एक घुट भर कर पिएं। अगर आप खाना खा रहे हैं तो खाना खाने का काम जो है वो दांतों को करने दें, आंतों को ना करने दें। क्योंकि अगर हमें भगवान ने बत्तीस दांत दिए हैं तो उसमें हमने कम से कम बत्तीस बार उसको चबा के खाना चाहिए, ताकि वो पेट तक जाने तक बिल्कुल जो हमारा सलाइवा है, जब हम खाना खाते हैं, जब हम उस फूड को तोड़ते हैं तो 90 परसेंट खाना तो हमारे मुंह में जो होता है उसको चबा चबा के सलाइवे के साथ वो अंदर चला जाता है। इसी वजह से हमें कोई गैस की, कोई एसिडिटी की प्रॉब्लम नहीं होती। और आपने देखा होगा कई बच्चे या कई बड़े फटाफट खाना खाते हैं, उससे क्या होता है कि उनका हाजमा ठीक नहीं होता है, उनका खाना पचता नहीं है। फिर दूसरी बात, पानी हमें खाना खाने से आधे घंटे पहले छोड़ देना चाहिए। खाना खाने से आधे घंटे पहले पानी छोड़ के हमें खाना खाना चाहिए। उसके 45 मिनट बाद फिर हमें गर्म पानी पीना चाहिए। अब गर्म पानी क्यों पीना चाहिए कि जो हमने खाना खाया है वो सॉलिड फूड है, उसको टूटना बहुत ज़रूरी है। और जो हमारी फूड पाइप है वो बहुत पतली होती है और जब फूड पाइप के अंदर से खाना जाता है तो हमारी फूड पाइप ऐसे टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है और उसको नीचे निगलने में हमें दिक्कत होती है। तो जब भी खाना खाएं उसको चबा चबा कर ही खाएं। अब एक और बात मैं कहना चाहूँगी, जब हम गलतियों की बात करते हैं कि जो हम सीख रहे हैं, ये गलतियाँ हम कहाँ से सीखते हैं? ये भी हम अपने घर से ही सीखते हैं। जैसे कि कैसा ऑयल यूज़ करना है, कैसी वेजिटेबल्स यूज़ करनी है, किस तरह का खाना बनाना चाहिए। अब मैं आपको एक छोटी सी नॉलेज और देती हूँ ऑयल के ऊपर। आप सबको पता होगा कि हम सब देसी लोग हैं और भारत में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो हमारे यहाँ ना मिलती हो। हमारे यहाँ सरसों का तेल, देसी घी, कोकोनट ऑयल भरपूर मात्रा में मिलता है, लेकिन फिर भी हम विदेशी ऑयल यूज़ करते हैं, जैसे कि ऑलिव ऑयल या और भी बहुत तरह के ऑयल आते हैं, वो हमारे शरीर को ख़राब कर देते हैं। एक छोटा सा रिफाइंड ऑयल हमारी किचन में होने से हमें बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स को फेस करने के लिए रेडी कर देता है, जैसे कि थायराइड। रिफाइंड ऑयल यूज़ करेंगे तो आप थायराइड के पेशेंट बन सकते हैं। रिफाइंड ऑयल यूज़ करेंगे तो आपको हेयर फॉल हो सकता है, आपको गैस की प्रॉब्लम हो सकती है, आपको हाई कोलेस्ट्रॉल हो सकता है। तो कोशिश कीजिए अपने घर से रिफाइंड ऑयल को बाहर निकालिए और आप देसी घी, सरसों का तेल या कोकोनट ऑयल, ये तीन ऑयल ही यूज़ कीजिए, क्योंकि ये देसी है, इसकी जो उपज है वो हमारे भारत में बहुत अच्छी मात्रा में होती है। इसी तरह अब हम बात करते हैं सब्जियों की। सब्जियां हमें कैसे चाहिए? हमें हरे पत्तेदार जैसी सब्जियां खानी चाहिए।
जो हमारा खून बढ़ाएं, हमारा हीमोग्लोबिन बढ़ाएं। आज भारतवर्ष में जितने भी बच्चे हैं, जितने भी बड़े हैं, उनके अंदर प्रोटीन की कमी है, उनके अंदर खून की कमी है, उनकी सेहत क्यों डे बाय डे नीचे की तरफ जा रही है? तो ये समझने की ज़रूरत है। हमें कच्चे फल और सब्जियां खानी चाहिए, घिया खाना चाहिए, तोरी खाना चाहिए, टींडा, ये सब, पालक, पनीर, ये सब चीज़ें हमारे खाने में होनी चाहिए। और हमें जो सब्जियां बनानी हैं वो बहुत ज़्यादा उसको कुकर में ना बनाएं। कुकर में बनाने से वो गल जाती हैं और वो गला हुआ खाना खाने से हमारे पेट में गैस होती है। कोशिश कीजिए आप सब्जी को थोड़ा खड़ी खड़ी बनाएं और कढ़ाई में बनाएं। फिर हम बात करते हैं चाय की। अब आपको पता होगा कि हमारे यहाँ पे चाय का तो ये है कि चाय ले आओ, कोई मेहमान घर में आया है तो चाय ले आओ, लेकिन क्या हम उसको सेहत दे रहे हैं? बिल्कुल भी नहीं। चाय जो है वो एक स्लो पॉइजन का काम करती है। आप अगर आपके घर कोई मेहमान आए, आप उसको पानी पिलाएं, आप उसको ताज़े फलों का रस पिलाएं, लेकिन चाय ना पिलाएं। चाय से सबसे ज़्यादा नुकसान होता है हमारे जॉइंट पेन्स। आज बहुत सारी लेडीज़ हमारे पास आती हैं, उनको घुटने में दर्द है, एड़ियों में दर्द है, कंधों में दर्द है, लेकिन उन बेचारों को ये नहीं पता कि ये दर्द किस कारण है। जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो हम हमें सिर्फ एक पेन किलर बताया जाता है, गैस की गोली दी जाती है, लेकिन हमें जड़ नहीं पता चलती। वो जड़ हमारी रसोई में ही है। तो आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप अपनी रसोई में थोड़े माइनर चेंजेस कीजिए, जैसे कि अपना ऑयल बदलिए, पानी का इंटेक अच्छा करिए और चाय को तो बिल्कुल अपनी ज़िंदगी से हटा दीजिए। अगर आपको चाय पीनी है तो आप ग्रीन टी पीजिए। कभी भी दूध पत्ती वाली चाय आपको बहुत हार्म करेगी, आपकी जॉइंट प्रॉब्लम्स का सबसे बड़ा कारण है। घर से ही बीमारियां शुरू होती हैं और घर की रसोई में ही बीमारियों का इलाज भी होता है। अब मैं आपको संक्षिप्त में बता देती हूँ कि हम इसको कैसे सुधार सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी बात करी पानी की, आप अपने वज़न के हिसाब से पानी पीजिए, आप अपनी बॉडी को हाइड्रेट रखिए। माइग्रेन का दर्द, यूटीआई की प्रॉब्लम, आपको पता होगा लेडीज़ को पीसीओडी की प्रॉब्लम होती है। ये क्यों होती है? क्योंकि उनके शरीर में पानी की कमी होती है। आप 20 किलो पे एक लीटर पानी पीजिए, अगर आपका वज़न 60 किलो है तो आप 3 लीटर मिनिमम पानी पीजिए। ये इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि पानी की कमी की वजह से हमारी शरीर में सोडियम भी कम हो जाता है। जब हमें पसीना आता है, जब हम यूरिन पास करते हैं तो दो लीटर पूरे दिन में पानी वैसे ही हमारी बॉडी से बाहर हो जाता है। इसीलिए लोगों को आपने एनीमिक देखा होगा, उनकी आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स देखे होंगे। तो पानी को पीना एक कला है। बैठ के पानी पिएं, अपने वज़न के हिसाब से पानी पिएं, तो ये सारी बातें छोटी-छोटी आदतें आपको अपने जीवन शैली में लानी हैं।
अब हम बात करते हैं कि संतुलित आहार क्या होता है। परमात्मा ने सबको विवेक दिया है, लेकिन जो आजकल के यूथ हैं वो जंक फूड की तरफ, प्रोसेस्ड फूड की तरफ ज़्यादा जाते हैं। वो मशीनों से बना हुआ खाना खा खा के आज मशीन बन गए हैं। आपने उनके चेहरे पे देखा होगा मुस्कान नहीं है, आपने उनके चेहरे पे देखा होगा स्ट्रेस है, एंग्जाइटी है। ये क्यों है? अभी उनकी उम्र ही क्या है? हमें ऐसा खाना अपनी बॉडी को देना है जिससे कि हमारे ऑर्गन्स हमें अच्छे से बात करें। आपने कभी सोचा है लिवर राइट साइड पे क्यों होता है, लेफ्ट साइड पे क्यों नहीं होता? <clears throat> क्योंकि लिवर, अगर किसी बंदे का पेट बाहर है, इसका मतलब उसे लिवर से संबंधित कोई बीमारी है। हालांकि वो बीमारी सामने नहीं आती कि अगर आप अपना ब्लड टेस्ट कराने जाएंगे तो शायद आपको पता ना चले कि बीमारी आपको आने वाली है, लेकिन ये पौधा लग चुका है। इसीलिए अपने बच्चों को अभी से शिक्षा दीजिए, अपनी रसोई घर में अभी से चेंजेस लाइए कि हमें तला हुआ खाना, ज़्यादा मसाले वाला खाना नहीं खाना चाहिए, जंक फूड हमें नहीं खाना चाहिए। बिस्किट हो गई, नमकीन हो गई, कभी आपने देखा है इसकी पैदावार? आज मैं अगर आपको बोलूँ कि बिस्किट को आप बो दीजिए तो क्या बिस्किट का पेड़ उगेगा? नहीं। मैगी का पेड़ उगेगा? नहीं। लेकिन अगर हम बच्चों को ये सिखाएं कि आम का बीज डालने से आम बनता है, या अगर हम दालों का बीज डालते हैं तो अंकुरित होता है, हम उनके उसकी वैल्यू समझाएं तो वो ज़रूर अपनी लिए चेंज के लिए रेडी होंगे। और ये सारी चीज़ें ज़रूरत है एक लेडी को समझने की। जो लोग अपने घर में खाना बनाते हैं वो अपनी रसोई में ये चेंजेस कीजिए कि जिससे कि हमारा यूथ भी सीखे, क्योंकि वो हमारा फ्यूचर है। अगर वो बीमार होंगे तो हमारा फ्यूचर नहीं रहेगा। इसीलिए अपने बच्चों पे ध्यान दीजिए, अपने घर से चार चीज़ें हटा दीजिए। मैदा, ये सफ़ेद ऐसे पॉइजन हैं जो हमारे घर में नहीं होने चाहिए। मैदा वो है जो हमारी आंतों में जाके चिपक जाता है, और आपको जान के ये हैरानी होगी कि मैदा खाने से आपको कैंसर तक हो सकता है। मैदा हमारे पेट से हमें कॉन्स्टिपेशन की बीमारी से शुरू होता है और हमें कैंसर तक लेके जाता है। इसलिए मैदे को अपनी ज़िंदगी से, अपनी किचन से हटाइए। फिर बात आ जाती है चीनी की। सफ़ेद चीनी देखने में बहुत सुंदर लगती है, पैकिंग में बहुत अच्छी लगती है, क्रिस्टल्स जैसी लगती है, और हमें लगता है कि हम अच्छे ब्रांड की चीनी ला रहे हैं तो हम अपने बच्चों को बहुत अच्छा दे रहे हैं, लेकिन नहीं, चीनी एक स्लो पॉइजन है। हमें अपने बच्चों को, अपने बड़ों को शहद देना चाहिए या खांड देना चाहिए। ये हमें चेंजेस करने हैं। इसी तरह नमक, जो हम नमक लाते हैं, लोग क्यों बोलते हैं कि हमें पैरों में दर्द हो रही है या हमारे पैरों में सूजन है? वो सूजन नहीं है, वो रुका हुआ पानी है जो ये नमक का ज़्यादा इंटेक करने से वो बार बार बढ़ जाता है, हमारे शरीरों में दर्द का कारण बन जाता है। इसीलिए कभी भी आपको नमक यूज़ करना है तो आप सेंधा नमक यूज़ कीजिए, काला नमक यूज़ कीजिए। ये छोटी छोटी जो चेंजेस हैं ये आपकी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज ला के दिखाएंगी, आपकी डॉक्टर्स पे विजिट कम हो जाएगी।
और एक बात मैं बोलना चाहूँगी कि हेल्दी बॉडी के लिए खाली हेल्दी फूड नहीं, हेल्दी ब्रेन होना भी बहुत ज़रूरी है। पोषण वाला खाना खाने से और मेडिटेशन करने से, ये दोनों चीज़ें हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं। जब हम परमात्मा की याद में रह के भोजन बनाते हैं तो आपने देखा होगा आपके बच्चे की भूख बढ़ जाती है। आपका बच्चा अगर मेड के हाथ से खाना खा रहा है तो शायद वो खाना कभी पूरा ना खाए, लेकिन अगर एक माँ खाना बना रही है या घर में कोई बुज़ुर्ग महिला है वो खाना बना रही है, तो उसका एक बनाने का भाव, जो वो परमात्मा की याद में एक भाव भर के उस खाने के अंदर वो शक्ति देते हैं, उससे आपके ऑर्गन्स अच्छे हो जाते हैं, उससे आपके ऑर्गन्स आपसे प्यार करते हैं। और मैं एक सलाह आपको ज़रूर दूंगी कि आप हमेशा सुबह उठ के, जब आप उठें, पाँच बजे उठें और आप अपने परमात्मा को याद करें और परमात्मा को याद करते हुए अपने शरीर की सेहत मांगें। आज आपने देखा है पूरे विश्व में लोग अपनी सेहत को लेके परेशान हैं, अपने इम्यून सिस्टम को लेके परेशान हैं। तो हम परमात्मा से ये बोल सकते हैं कि आप सुदबुद्धि दो कि एटलीस्ट जो लोगों को जानकारी है वो अपने घर में चेंजेस करें। मैदे जैसी चीज़ें, तली हुई चीज़ें, तेल जैसी चीज़ें, जंक फूड, नॉन वेज, ये सब हटा देना चाहिए। जंक फूड से आपको क्या मिलता है? बीमारियाँ। नॉन वेज से क्या मिलता है? एंग्जाइटी, स्ट्रेस। आपने कभी देखा होगा कि बच्चों में आजकल बहुत आक्रोश है, बहुत गुस्सा है, उसका एक कारण है। एक तो वो मशीन से बनी हुई चीज़ें खा रहे हैं, दूसरा वो नॉनवेज की तरफ जा रहे हैं। नॉनवेज से ये होता है कि जो आप देखिए, जब हम किसी इंसान को ज़रा सा चाकू लग जाए किचन में काम करते हुए तो कितनी पेन होती है, उसका ब्लड निकलता है, फटाफट से हम उसकी दवाई कराते हैं कि आप बैंडेड लगा लो, आप ठंडे पानी में डाल लो। ऐसे ही जिस जानवरों को हम काट के खा रहे हैं उनके अंदर कितना डर है, कितना फियर है, कितने तड़प रहे होते हैं वो, तो वही तड़पन हमारे खाने में जाती है। और कभी भी जो लोग बोले कि हमें नॉनवेज बहुत अच्छा लगता है, मैं उनसे एक बात कहना चाहूँगी, क्या वो कच्चा नॉनवेज खा पाएंगे कभी? हमारे अंदर टेस्ट सिर्फ मसालों का होता है। अगर आप किसी को धो के बोलो कि ये कच्चा नॉनवेज चबा जाए तो वो उल्टी कर देगा, क्योंकि जब तक उसके ऊपर मसाले नहीं होंगे तो वो नहीं खा पाएगा। इसीलिए बात को समझने की ज़रूरत है कि नॉनवेज में टेस्ट नहीं है, उस वो जो हम खा रहे हैं उससे सिर्फ हमें गुस्सा मिल रहा है, एग्रेशन बढ़ रहा है। मसालों में टेस्ट है और मसालों की मात्रा तो हमारे भारत में बहुत बढ़ी हुई है, जगह जगह से अलग अलग मसाले आते हैं, हर आप देखोगे हर स्टेट का खाना अलग है, तो क्यों ना हम वैरायटी वाला फूड खाएं। अगर हम राजस्थान में जाते हैं तो राजस्थानी था, थाली आप देख सकते हो, उसमें कितनी वैरायटी है। अगर हम पंजाब साइड पे जाते हैं तो वहाँ पे पराठे हैं। अगर हम लस्सी पीना चाहते हैं तो हम अमृतसर जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ की ये स्पेशलिटी है। तो हम वैरायटी ऑफ फूड खाएं और अपने खाने में से अग्रेशन को, मांसाहारी खाने को हटा सकते हैं।
तो मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि जब भी आप खाना बनाएं परमात्मा की याद में बनाएं, जब भी आप पानी पिए परमात्मा को याद करके पिए, क्योंकि हमारा खाना हमारा अमृत है। हमारा ऑर्गन्स हमारे लिए भगवान ने सौ साल बना के दिए हैं और इसको स्वस्थ रखना ये हमारी जिम्मेदारी है, ये हर कोई कर सकता है। Thank you so much. Om Shanti. Om Shanti. हम बाबा के बच्चे हैं और बाबा के घर में बैठे हैं। इससे खुशी की बात मेरे लिए और कुछ नहीं हो सकती कि आज मुझे ये मौका मिला है कि मैं आप सबके सामने अपना अनुभव शेयर करूं। हर एक का अनुभव अलग-अलग होता है, ऐसे ही मेरा बहुत अलग है और बहुत स्पेशल है मेरे लिए। बाबा के घर जाके आप मानो कि आपको पूरी दुनिया मिल जाती है। दुनिया में जैसे कि ये कहते हैं ना, बा मतलब माँ और बाबा मतलब पापा, तो मुझे ऐसे लगता है जो जीवन में दूसरी बार हमें माँ बाप मिलते हैं ना, वो बाबा के घर आके ही मिलते हैं। जब मैं माउंट आबू गई तो मैं मान नहीं सकती थी कि मुझे उन्होंने खुद बुलाया है, क्योंकि दो दिन पहले ही सरिता दीदी से बात हुई और उन्होंने बोला कि आपको हमारे साथ चलना है, आप चलो। तो बात ये हो जाती है कि बिना आप हस्बैंड से पूछे हाँ नहीं कर सकते हो। तो मैंने इतना बोला, मैंने कहा बाबा इस बार मेरा सच्ची बहुत आने का मन है, तो आप इनको किसी तरह मना लो, इनके मुंह से हाँ निकलवा दो। तो ये मेरा पहला अनुभव है कि इन्होंने अपने आप ही हाँ बोल दिया। नहीं तो आप बिजनेसमैन को सोच सकते हो कि सौ काम कर लेंगे, लेकिन एक ऐसी जगह जाने के लिए वो बहाना ढूंढते हैं। तो परमात्मा ने उनको इस बार बहाना नहीं दिया, उनको बहाना ये दिया कि मेरे बच्चे अब तुझे मेरी ज़रूरत है, तू मेरे पास आ जा। हम वहाँ पहुँचे और मानो ऐसे लग रहा था कि जैसे ना आप स्वर्ग में आ गए हो। इतनी शांति, इतनी प्यारी, मतलब कि वहाँ पे जो एक एक बहन थी ना, वो ऐसे बात कर रही थी कि जैसे ना शायद माँ का रूप आ गई हो। मतलब कि मैंने खाना, आप मानोगे मैं खाना बहुत कम खाती थी, लेकिन वहाँ जब खाने की थाली लगती थी तो उसके अंदर जो प्यार, एक जो स्वाद था, जो भाव था, वो मैंने वहीं जाके फील किया। जब मैं घाटी पे गई, वो भाई मुझे लेके गए, वहाँ उन्होंने मेडिटेशन कराई। वो मेडिटेशन ऐसे लग रहा था कि जैसे हम मेडिटेशन करते हैं ना कि आपको बादलों से ऊपर ले जाते हैं, आप ये नहीं सोच सकते, सूरज मेरे बिल्कुल सामने था और ऐसे लग रहा था कि मैं बिल्कुल परमात्मा के पास बैठी हुई हूँ और मुझे वो लाइट बिल्कुल सामने से दे रहे हैं। वो ऐसे लग रहा था कि किरणें बिल्कुल मेरे को छू रही हैं। बाबा के रूम में गई तो अनुभव ये बताऊंगी कि हर चीज़ मिली वहाँ से। मैं अपने अंदर कुछ क्वेश्चंस लेके गई थी कि मैंने वहाँ सोचा कि मैं, सब कहते हैं लेटर डालो, लेटर डालो, तो मैंने कहा मैं परमात्मा को अपनी लेटर ज़रूर दे के जाऊँगी और जब पूरी हो जाएगी ना तो उनको thank you ज़रूर बोलने आऊँगी। तो वो मैंने लेटर लिखी और उनके रूम में डाली और घर आके सोचा कि अभी तो मेरी बात पूरी हुई नहीं, अभी तो मेरी बात पूरी हुई नहीं। आप मानोगे आज मेरे जीवन में इतनी खुशी है कि आज इस शायद लॉकडाउन में ना मेरे से ज़्यादा खुश कोई नहीं है, क्योंकि उस लेटर में दो ही बातें मैंने डाली थी, मैं आज आपको बता देती हूँ। एक कि मेरे जो हस्बैंड हैं वो नॉनवेज छोड़ दें, और नॉनवेज तो आप मानोगे वहाँ पे जब हम नीचे आए यूनिवर्सल हॉल से तो एक भाई हमें मिले, उन्होंने कुछ एग्जाम्पल्स दिए और उन्होंने बताया कि नॉनवेज नहीं खाना चाहिए। तो इन्होंने रीज़न पूछा कि क्यों नहीं खाना चाहिए, उन्होंने कहा आपके कितने बच्चे हैं, उन्होंने बोला दो। कहते हैं मेरे पास एक शेर भूखा बैठा है और उसको तो क्या चाहिए होता है मांस, तो क्या आप एक, दोनों बच्चों में से एक बच्चा दे दोगे? तो हमारे रोंगटे खड़े हो गए। अभी भी शायद मेरे को रोंगटे आ रहे हैं, मेरे गूज बम्स खड़े हो रहे हैं कि मुझे लग रहा है कि हम ये चीज़ सोच भी नहीं सकते और हम किसी का बच्चा कैसे खा सकते हैं। मतलब कि हम डेड फूड खाते हैं, शायद इसीलिए हम डेड फील करते हैं। हमारी जो सोच है वो बहुत नेगेटिव हो जाती है। एक चीज़ ये मेरी पूरी हुई कि बाबा ने इनका नॉनवेज छुड़वा दिया। दूसरी ये चीज़ पूरी हुई थी कि मैं कुछ आइडेंटिटी क्रिएट करना चाहती थी अपनी। बचपन से प्रोटेक्टिव लेयर में रही, बहुत सोचा कुछ करें, इतनी पढ़ाई लिखाई करके भी ऐसे लगता था घर बैठे हैं। तो मैंने बाबा को लेटर में लिखा, मैंने कहा बाबा आप सबका पूरा करते हो, मेरे पास तो आप ही हो, मैं आपको ही अपना माँ बाप मानती हूँ और मैंने अपने मन की कही आपको कह दी है, जब आपका मन हो इसको पूरा कर देना। मैं घर आई और एक महीने बाद मैं किसी क्लब में जाती थी और उस क्लब ने मुझे, ओनर ने बोला कि आप हमारे साथ काम कीजिए। तो मैंने कहा मैं इतना टाइम नहीं निकाल सकती, मेरे बच्चे हैं। और आज आपको बिलीव नहीं होगा कि मैं लोगों की सेहत ठीक करती हूँ और मैं एक खुद क्लब ओनर हूँ, मैं Wellness Coach हूँ, मैंने बहुत लोगों की सेहत ठीक की है। और फिर मुझे वो बात याद आती है बाबा की कि हम क्या लेने आए थे, हम दुआएं लेने आए थे। आज किसी की सेहत ठीक होती है तो वो मुझे याद करता है कि मैं जब पूजा करता हूँ या करती हूँ तो मैं आपका नाम लेती हूँ। तो इससे बड़ी खुशी मेरे लिए, इससे बड़ा अनुभव मेरे जीवन का और नहीं हो सकता कि मैं ऐसी एक्सपीरियंस वाली चीज़ याद करती हूँ कि लोग मुझे अपनी दुआओं में याद करते हैं। तो यही दुआएं हम कमाने आए थे, यही हम सीखने आए थे यहाँ पे। ब्रह्मा कुमारी से हमने यही सीखा कि हमने असली दौलत क्या है, ये हमारे एसेट हैं। अगर हम दुआएं कमाएंगे तो कोई भी ताकत हमें अच्छा होने से नहीं रोक सकती, हमारी सोच अच्छी होने से नहीं रोक सकती। इसीलिए आप अपनी सोच, अप, अपनी सोच को हम खुद क्रिएट करें, अपने आप को पॉजिटिव रखें, पॉजिटिव इन्वायरमेंट में रहें। और मैं तो दीदी को हमेशा कहती हूँ कि दीदी आपने मतलब कि मुझे एक हेड टर्निंग पॉइंट दिया है मेरी लाइफ का। मैं आपका मतलब कि वही बात है ना कि दुआएं मिल रही हैं तो हम शायद डबल दे रहे हैं, जो हमारे पास होता है ना वो हम डबल देते हैं। तो मन से इतनी दुआ निकलती है कि आप इतने फूलो फलो कि आप जो लोगों के लिए काम कर रहे हो, जो ये संस्था काम कर रही है शायद कोई और नहीं कर पाएगी। जो परमात्मा से जोड़ के आपको हेड टू टो पॉजिटिव कर रही है, आपको सेहतमंद बना रही है। तो मेरे लिए तो बहुत ही बड़ा और अच्छा एक्सपीरियंस था। Thank you बाबा और thank you दीदी, आपने मेरे लिए मेरी लाइफ चेंज कर दी। Thank you so much.